Welcome to study watch. The bear story, भालू की कहानी। ठीक है, द बियर, बियर का मतलब जैसा हम जानते हैं भालू, स्टोरी का मतलब कहानी। ये कहानी एनसीईआरटी के Class 7 की इंग्लिश सप्लीमेंट्री की बुक एन एलियन हैंड का ये चैप्टर नंबर 8 है। इसके पहले के चैप्टर्स की वीडियो बना दी गई है, उसे आप देख सकते हैं। ठीक है, ये कहानी एक भालू और उसकी मालकिन और उसके कुक के बारे में है, जिसमें मालकिन को ये भालू अधमरी अवस्था में जंगल में मिलता है, वो उसे वहाँ से लाती है और उसे पाल पोस कर बड़ा करती है। ये भालू बहुत ही मैत्रीपूर्ण और अच्छे व्यवहार वाला भालू है, ये किसी को नुकसान नहीं पहुँचाता है। लेकिन इस कहानी में एक ऐसी घटना होती है जिससे उसकी मालकिन बहुत आश्चर्यचकित रह जाती है और उसे अपने गलती का भी एहसास होता है। तो देखते हैं वो कौन सी ऐसी घटना है जो इसकी मालकिन को आश्चर्यचकित कर देती है। चलिए लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। The lady in the manor house had a bear as pet. Manor house की एक लेडी के पास एक पालतू भालू था। ठीक है, it was a most friendly bear. ये बहुत ज़्यादा एमिकेबल बियर था। ठीक है, फ्रेंडली का मतलब यहाँ पर क्या है, एमिकेबल, बहुत ही दोस्ताना, बहुत ही मैत्रीपूर्ण, बहुत ही मिलनसार भालू था। Who loved vegetables, apples and honey, जिसे सब्जियाँ, सेब और शहद पसंद थी। ठीक है, हु लव्ड जो पसंद करता था, क्या, सब्जियाँ, सेब और शहद। He roamed freely during the day, वो दिन में आज़ादी से घूमा किया करता था। रोम्ड का मतलब क्या है, घूमा करता था। फ्रीली का मतलब आज़ादी से, ड्यूरिंग द डे दिन में, वो दिन के दौरान दिन में वो आज़ादी से घुमा किया करता था। बट लेकिन was put on the chain at night, लेकिन रात में उसे जंजीरों में रखा जाता था, रात में उसे जंजीर में बांध दिया जाता था। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। There was once a lady, एक औरत थी। There was once a lady, एक औरत थी। Who lived in an old manor house, जो एक पुराने मैनर हाउस में रहती थी। On the border of a big forest, एक बड़े जंगल के सीमा पर, एक बड़े जंगल की सीमा पर एक पुराने मैनर हाउस में एक औरत रहती थी। लेडी का मतलब क्या है, जो सज्जन औरत होती है उसे लेडी कहते हैं। This lady had a pet bear, इस लेडी के पास एक पालतू भालू था। She was very fond of, जिसे वो बहुत प्रेम करती थी, बहुत पसंद करती थी। फॉन्ड ऑफ का मतलब क्या है, लाइक, पसंद करना। It had been found in the forest half dead of hunger. It had been found, ये उसे मिला था। इट किसके लिए यहाँ पर, उस भालू के लिए है। It had been found in the forest, ये इसे जंगल में मिला था। हाफ डेड ऑफ हंगर, भूख से अधमरा। हाफ डेड का मतलब क्या है, अधमरा। ऑफ हंगर, भूख से, भूख से वो अधमरा था। So small and helpless that, वो इतना छोटा और असहाय था कि, सो स्मॉल का मतलब इतना छोटा, एंड हेल्पलेस इतना असहाय था कि, दैट की it had to be brought up on the bottle by the lady and the old cook. It had to be brought up, इसका पालन पोषण होना पड़ा, इसका पालन पोषण करना पड़ा। ब्रॉट अप का मतलब क्या है? पालन पोषण। ब्रिंग अप का ये सेकेंड फॉर्म है। ब्रिंग अप का मतलब होता है पालन पोषण करना, ब्रॉट अप है तो उसका पालन पोषण किया गया। ऑन द बोतल, बॉटल पर, बाय द लेडी उस औरत द्वारा, एंड द कुक और उस कुक द्वारा, बूढ़ी कुक द्वारा इसका पालन पोषण बॉटल पे किया गया, यानी इसको दूध पिला करके बॉटल में इसको पाला पोसा गया। This was several years ago, ऐसा कई वर्ष पहले था। एंड नाउ और अब, it had grown up a big bear, अब ये एक बड़े भालू के रूप में बड़ा हो गया है। ठीक है, बिग बियर का मतलब बड़ा भालू, ग्रोन अप का मतलब बड़ा हो गया है। सो बिग एंड स्ट्रॉन्ग, ये इतना बड़ा और ताकतवर है कि, स्ट्रॉन्ग का मतलब ताकतवर है कि, दैट की it could have slain a cow, कि ये एक गाय को मार सकता है। स्लेन का मतलब क्या है? Kill. And carried it away between his two paws, और इसे अपने दो पंजों के बीच में इसे वो उठा भी सकता है। If he had wanted to, अगर वो ऐसा करना चाहे तो, अगर वो ऐसा करना चाहे तो वो एक गाय को मार सकता है और उसको अपने पंजों में उठा भी सकता है। बट लेकिन he did not want to, लेकिन वो ऐसा करना नहीं चाहता। He was a most amicable bear, ये बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली बियर है, बहुत ही ज़्यादा मैत्रीपूर्ण बियर है। एमिकेबल का मतलब क्या है? जिसका व्यवहार बहुत अच्छा हो, जो बहुत फ्रेंडली हो, जो बहुत ही ये एमिकेबल बियर है, बहुत ही फ्रेंडली बियर है। Who did not dream of harming, जो सपना भी नहीं देखता किसी को नुकसान पहुंचाने का, एनीबडी किसी को, मैन और बीस्ट, चाहे वो आदमी हो या फिर जानवर। बीस्ट का मतलब क्या है? जानवर, पशु। वो किसी आदमी को या किसी पशु को नुकसान पहुंचाने के बारे में भी नहीं सोचता है, उसके सपने में भी ये नहीं आता है। ड्रीम का मतलब यहाँ पर क्या है, हम कह सकते हैं थिंक, ठीक है, वो सोचता भी नहीं है किसी को नुकसान पहुँचाने के बारे में। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। He used to sit outside his kennel, वो अपने केनेल के बाहर बैठा करता, and look with his small intelligent eyes, और अपनी छोटी और समझदार आँखों से देखा करता, मोस्ट एमिकेबली, बहुत ही प्रेम से, मोस्ट एमिकेबली का मतलब क्या है, बहुत ही प्रेम से, एट द कैटल, उन पशुओं को, उन कैटल को, कैटल का मतलब होता है जैसे गाय भैंस वगैरह ये सब कैटल में आती हैं, उनको देखता, grazing in the field nearby, पास के फील्ड में चरते हुए, वो बड़ी ही प्रेम की निगाहों से उन जानवरों को खेत में चरते हुए देखता था जो उसके घर के पास में था। The three shaggy mountain ponies, तीन झबरीले पहाड़ी पोनीज थे, इन द स्टबल, स्टबल में, न्यू हिम वेरी वेल, जो उसे बहुत अच्छी तरीके से जानते थे, एंड और did not mind in the least, और उन्हें ज़रा सा भी फ़र्क नहीं पड़ता था। इन द लीस्ट का मतलब क्या है, ज़रा सा भी, डिड नॉट माइंड का मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। When he shuffled into the stable with his mistress, जब वो अपनी मालकिन के साथ स्टबल में आ जाता था, तो सफल का मतलब है वॉक्ड इनटू, आ जाता था, जब स्टबल में आ जाता था तो अपनी मालकिन के साथ उस उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, जो माउंटेन पोनीज थे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, तो उसे डरते नहीं थे।
The children used to ride on his back, बच्चे उसकी पीठ पर सवारी किया करते। And had more than once been found asleep in his kennel between his two paws, और एक बार से ज़्यादा, एंड मोर देन वंस, और एक बार से ज़्यादा, हैड बीन फाउंड एस्लीप, सोए हुए पाए गए, इन हिज केनल, उसके कनल में, बिटवीन हिज टू पॉज, उसके दोनों पंजों के बीच में। जो बच्चे थे वो एक बार से ज़्यादा उसके कनल में, उसके दोनों पंजों के बीच में सोए हुए पाए गए। यानी वो इतना अच्छा था भालू कि वो किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाता था, बच्चे भी उसके साथ खेलते कूदते थे। The three dogs love to play all sorts of games with him. Three dogs, तीन कुत्ते, लव टू प्ले, खेलना पसंद करते थे, ऑल सॉर्ट्स ऑफ गेम, हर तरह का खेल, विथ हिम, उसके साथ, उसके साथ हर तरह का खेल वो तीन कुत्ते खेलना पसंद करते थे। पुल हिज ईयर्स, उसके कान खींचते, and his stump of tail, और उसकी छोटी सी पूंछ को खींचते। स्टम्प का मतलब यहाँ पर क्या है? छोटी, ठीक। स्टम्प ऑफ टेल का मतलब है उसकी छोटी पूंछ को खींचते, उसके कान को खींचते, उसकी पूंछ को खींचते। चलिए आगे देखते हैं। देखिए इस तस्वीर में हम देख सकते हैं कि ये तीन कुत्ते हैं जो इसके कान को खींच रहा है और ये इसके पूंछ को खींच रहा है। तो ये इस तरह से वो उसके साथ खेलते थे। एंड और tease him in every way, और हर तरह से वो उसे परेशान करते थे। टीज का मतलब क्या है? मजाक की भावना से छेड़ना, तो उसे वो हर तरह से छेड़ा करते थे। बट लेकिन he did not mind it in the least, लेकिन वो ज़रा सा भी इन बातों का बुरा नहीं मानता था। ही डिड नॉट माइंड, वो नहीं मानता था, उसे फ़र्क नहीं पड़ता था। इन द लीस्ट, ज़रा सा भी, उसे ज़रा सा भी फ़र्क नहीं पड़ता था। He had never tasted meat, उसने कभी भी मांस का स्वाद नहीं लिया था। टेस्टेड का मतलब क्या है? स्वाद लिया था। मीट का मतलब मांस, उसने कभी भी मांस का स्वाद नहीं लिया था। He ate the same food, वो वही खाना खाता था, एज द डॉग्स, जैसे कुत्ते खाते थे। एंड ऑफन, और अक्सर, out of the same plate, और अक्सर उसी प्लेट में वो खाया किया करता था जिसमें कुत्ते खाते थे। वो क्या क्या खाता था? ब्रेड खाता था, परिज हलवा खाता था, पोटैटो आलू, कैबेज गोभी, टर्निप शलजम, वो ये सारी चीज़ें खाता था। He had a fine appetite, उसकी भूख अच्छी थी। एपेटाइट का मतलब क्या है? भूख, ठीक, उसकी भूख अच्छी थी। And his friend the cook, और उसकी दोस्त जो वो रसोईयन थी, सॉ टू इट, और उसका वो देखभाल करती थी। सॉ इट का मतलब यहाँ पर क्या है? बहुत उसका ध्यान रखना, ख्याल रखना। दैट कि इट गॉट हिज फिल, कि वो उसको पेट भर खाना मिल जाए। ही गॉट हिज फिल का मतलब क्या है? कि उसका पेट भर जाए। वो इस बात का हमेशा ध्यान रखती थी उसकी दोस्त जो कुक थी। किसकी दोस्त थी? उस बियर की जो दोस्त थी। Bears are vegetarians if they have a chance. Bears, भालू जो हैं वो शाकाहारी होते हैं अगर उनको मौका मिले तो, अगर वो उन्हें मांस ना मिले तो वो शाकाहार से भी अपना काम चला लेते हैं। एंड और fruits is what they like best, और फल उन्हें सबसे ज़्यादा पसंद है, ठीक। व्हाट दे लाइक बेस्ट का मतलब सबसे ज़्यादा उन्हें फल पसंद है। इन द ऑटम, पतझड़ के मौसम में, इन द ऑटम का मतलब क्या है? पतझड़ के मौसम में, ही यूज टू सिट, वो बैठ जाया करता, and look with wistful eyes, और चाह भरी आंखों से देखता। विस्टफुल आइज़ का मतलब क्या है? चाह भरी आंखों से। एट राइपनिंग एप्पल्स, पकते हुए सेबों को, इन द ऑर्चिड, फलों के बागीचे में, फलों के बागीचे में वो चाह भरी आंखों से उन पके हुए सेबों को देखता। एंड और इन हिज यंग डेज, और अपने बचपन के दिनों में, यंग डेज का मतलब क्या है? बचपन के दिनों में, अपने बचपन के दिनों में, ही had been sometimes unable to resist, वो कभी-कभी अपने आप को रोकने में असमर्थ होता था। समटाइम्स का मतलब क्या है? कभी-कभी। रिसिस्ट का मतलब होता है अपने ऊपर नियंत्रण रखना, वो कभी-कभी अपने ऊपर नियंत्रण रखने में असमर्थ हो जाता था। रिसिस्ट द टेम्पटेशन, अपने लालच को नियंत्रण में रखने में वो असमर्थ हो जाता था। टेम्पटेशन का मतलब क्या है? लालच। टू क्लाइंब द ट्री, पेड़ पर चढ़ने को, एंड हेल्प हिमसेल्फ, और हेल्प हिमसेल्फ का मतलब क्या है? स्टील, चोरी करना, और वो चोरी कर लेता था। अ हैंडफुल ऑफ देम, उनमें से कुछ फल वो चोरी कर लेता था। तो बचपन के दिनों में वो अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रख पाता था, पेड़ पर चढ़ जाता था और उसमें से कुछ फल वो चोरी कर लेता था, लेकिन अब वो ऐसा नहीं करता है। बियर्स लुक क्लमजी, भालू थोड़ा भद्दे दिखते हैं। क्लमजी का मतलब होता है जो लापरवाही से काम करे, भद्दे रूप से काम करे, उसे हम कहते हैं क्लमजी एंड स्लो। वो थोड़ा भद्दे और धीमे दिखते हैं इन देयर मूवमेंट, अपने चलन में, जब वो चलते हैं उनका जो मूवमेंट होता है बॉडी का वो बहुत स्लो और क्लमजी नज़र आता है। बट लेकिन try a bear with an apple tree, you will soon find out that he can easily beat any school boy at that game. But लेकिन ट्राई अ बियर, एक कोशिश करो एक भालू से, विथ एन एप्पल ट्री, एक सेब के पेड़ पर चढ़ने की, you will find out that, आपको तुरंत पता चल जाएगा कि ही कैन इजीली बीट, वो किसी को भी आसानी से हरा सकता है, एनी स्कूल बॉय, किसी भी स्कूल के लड़के को आसानी से हरा सकता है, एट दैट गेम, इस गेम में, यानी पेड़ पर चढ़ने के गेम में वो किसी भी स्कूल के बच्चे को भी आसानी से हरा सकता है, जैसा कि वो दिखने में थोड़ा क्लमजी और स्लो नज़र आता है, ऐसा नहीं है। नाउ अब ही हैड लर्न दैट, लेकिन अब वो सीख चुका था, it was against the law, कि ये नियम के खिलाफ है, ये नियम कानून के खिलाफ है, अब वो इस बात को जान चुका था। बट लेकिन ही kept his small eyes wide open for any apples that fell to the ground. But लेकिन ही kept his small eyes, वो अपनी आँखों को हमेशा खुला रखता था। वाइड ओपन का मतलब वो बिल्कुल अलर्ट रहता था, अपनी आँखों को हमेशा खुला रखता था। फॉर एनी एप्पल्स, किसी भी सेब के लिए, that fell to the ground, जो भी ज़मीन पर गिरे, जो भी ज़मीन पर फल गिरे उसके लिए वो हमेशा अपनी आँखों को बिल्कुल तैयार रखता था। There had also been some difficulties about the beehives, कुछ मधुमक्खियों की छत्तों को लेकर भी कुछ परेशानियां थीं। डिफ़िकल्टीज़ का मतलब क्या है? परेशानियां। बीहाइव्स का मतलब मधुमक्खी के छत्ते, तो मधुमक्खी के छत्तों को लेकर भी कुछ परेशानियां थीं। क्या परेशानी थी? He had been punished for this, इसके लिए एक बार उसे सज़ा मिल चुकी थी। By being Put on chain for two days, दो दिनों तक चेन में बांध करके, एंड अ ब्लीडिंग नोज, और एक नाक तुड़वा करके, उसको अपनी नाक तुड़वा करके और दो दिन तक चेन में बांध करके उसको इसकी सज़ा मिल चुकी थी। And he had never done it again, और उसने ऐसा दोबारा फिर कभी नहीं किया, यानी मधुमक्खी के छत्तों को छेड़ने की सज़ा उसे मिल चुकी थी। ठीक, उसे दो दिन चेन में बांधा गया था और उसकी नाक भी तोड़ दी गई थी, ब्लीडिंग नोज भी उसकी हो गई थी। ठीक, इसलिए फिर उसने ऐसा दोबारा कभी नहीं किया। अदरवाइज नहीं तो he was never to put on the chain except for, नहीं तो अदरवाइज का मतलब नहीं तो, he was never put on chain, उसे कभी भी चेन में नहीं रखा गया, except for the, except for the night, रात को छोड़ करके उसे कभी भी चेन में नहीं बांधा जाता था, सिर्फ रात को छोड़ करके। एंड क्वाइट राइटली सो, और ये बिल्कुल स्वाभाविक भी था। एंड क्वाइट सो का मतलब क्या है, एंड क्वाइट राइटली सो का मतलब ये काफ़ी स्वाभाविक था। फॉर अ बियर, एक भालू के लिए, लाइक अ डॉग, एक कुत्ते की तरह, is apt to get somewhat ill tempered, कि थोड़ा सा इल टेम्पर्ड हो जाना, थोड़ा सा चिड़चिड़ा हो जाना। If kept on the chain, अगर लगातार उन्हें चेन में रखा जाए, अगर उन्हें लगातार चेन में बंद किया जाए तो वो थोड़ा सा इल टेम्पर्ड हो जाते हैं भालू भी। एंड नो वंडर, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। अगर कोई भालू चेन में रखा जाता है तो कुत्ते की तरह वो भी इसे पसंद नहीं करता है चेन में बंधे रहना, उससे भी थोड़ा सा उसे इरिटेशन होती है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। The lady visited her sister every Sunday, her Sunday को, हर रविवार को वो औरत अपनी बहन से मिलने जाती थी। ठीक है, विजिटेड का मतलब क्या है, मिलने जाना। ठीक, leaving the bear on the chain the whole afternoon, उस बियर को पूरे दोपहर चेन में बांध करके, वो उसे चेन में बंधा हुआ पूरी दोपहर छोड़ करके अपनी बहन के पास मिलने जाया करती थी। वन संडे, एक रविवार को, while walking through the dense forest, घने जंगल से होते हुए, she found him following her, उसने उसको अपना पीछा करता हुआ पाया। ठीक है, she found him, उसने उसे पाया, फॉलोइंग हर, उसका पीछा करते हुए। ठीक, वो एक दिन जा रही थी जंगल में तो देखा उसने संडे को कि वो उसके पीछे पीछे आ रहा है। She was so angry with the disobedient bear, वो इतनी नाराज़ हुई कि she was so angry का मतलब वो इतनी गुस्सा हुई, वो इतनी नाराज़, नाराज़ हुई विद द डिसओबीडिएंट बियर, उस नाफरमान भालू से, दैट की she hit him on the nose with her umbrella, उसने अपने अम्ब्रेला से उसकी नाक पर मारा। बट लेकिन the bear was really friendly, लेकिन वो बियर वास्तव में बहुत ही ज़्यादा दोस्ताना था, बहुत ही ज़्यादा मैत्रीपूर्ण था। ठीक, चलिए आगे देखते हैं उसको ऐसा उसने क्यों किया, उसके पीछे वो क्यों आया। He was always put on chain on Sundays, वो हमेशा संडे को जंजीरों में रखा जाता था, जंजीरों में उसे बांधा जाता था। When his mistress, जब उसकी मालकिन, went to spend the afternoon, जब दोपहर वो व्यतीत करने जाती थी, विथ हर मैरिड सिस्टर, अपनी शादीशुदा बहन के साथ, who lived in a solitary house, जो उस अकेले घर में रहती थी। सॉलिटरी का मतलब अकेला, ठीक है, अकेले घर में रहती थी। On the other side of the mountain lake, पहाड़ी के झील के दूसरी तरफ वो सॉलिटरी हाउस में रहती थी, वो उनके पास मिलने उसकी मालकिन जाती थी। ठीक है, स्पेंड का मतलब होता है व्यतीत करना। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। A good hour's walk through the dense forest, जो कहाँ पड़ता था, एक अच्छी खासी दूरी पर। वॉक का मतलब क्या है यहाँ पर, हम कह देंगे डिस्टेंस, ठीक है, कि काफ़ी लंबे चलने के बाद उस घने जंगल में वो पहाड़ियों की झील के उस तरफ वो पड़ता था। It was not suppose to be good for him to wander about in the forest with all its temptations. It was not suppose to be good, ऐसा अच्छा नहीं माना जाता, फॉर हिम उसके लिए, to wander about in the forest कि वो जंगल में घूमे, विथ ऑल इट्स टेम्पटेशन अपनी पूरी लालच के साथ, अपनी पूरी चाहत के साथ वो पूरे जंगल में घूमे, ऐसा उसकी मालकिन नहीं चाहती थी, इसलिए वो उसको साथ में नहीं आती थी। It was better to be on the safe side, बेहतर था कि कोई रिस्क ना लिया जाए। ठीक है, to be on the safe side का मतलब क्या है कि कोई भी रिस्क ना लिया जाए, सुरक्षित उपाय किया जाए। ठीक, he was also a bad sailor, वो भी एक बुरा नाविक था। सेलर का मतलब क्या है, नाव चलाने वाला नाविक। And had once taken such a fright, और वो अचानक एक दिन घबरा गया। ठीक है, and had once taken such a fright का फ्राइट का मतलब होता है डर, घबराना, भयभीत होना। वो अचानक घबरा गया। At a sudden gust of wind, हवा के एक अचानक झोंके से, that he had upset the boat, जिसने नाव को उलट दिया। अपसेट का मतलब क्या है, उलट दिया, पलट दिया। अपसेट का कई मतलब होता है। अपसेट का एक मतलब होता है उदास, एक मतलब होता है जब कोई कमज़ोर टीम बड़ी मजबूत टीम को हरा दे उसे अपसेट कहते हैं, और एक अपसेट होता है उलट देना, जिसको कैप्साइज बोलते हैं। बोट के लिए इसको बोलेंगे कैप्साइज। ठीक है, जिससे नाव उलट गई। And he and his mistress had to swim to the shore, और उसको और उसकी मालकिन को किनारे तैरकर आना पड़ा। ठीक, नाउ अब he knew quite well what it meant when his mistress put him on the chain on Sundays. Now अब he knew quite well, अब उसे ये अच्छे से पता चल गया था what it meant कि इसका क्या मतलब है, when his mistress put him on chain on Sundays, जब संडे को उसकी मालकिन उसको चेन में डालती हैं तो इसका क्या मतलब है उसे पता चल गया था। With a friendly tap on his head, अब क्या करती है चेन डालने के साथ क्या है वो फ्रेंडली टैप उसका बहुत ही अच्छे से उसके सिर को थपथपाती हैं। And a promise of an apple, और एक सेब देने का वादा, on her return if he had been good during her absence, अगर वो उनकी अनुपस्थिति में अच्छा व्यवहार करेगा तो वापस आने पर वो उसे एक सेब देंगी और उसके सिर को थपथपाएंगी। ठीक, he was sorry but resigned, उसे अफसोस था लेकिन उसे ये एक्सेप्ट करना पड़ा। रिजाइंड का मतलब क्या है, किसी अप्रिय स्थिति को ना चाहते हुए भी मानना। ठीक, लाइक गुड डॉग, एक अच्छे डॉग की तरह, when his mistress tells him, जब उसकी मालकिन उसे बताती हैं, he can not come with her for a walk, जब वो जाने के लिए वॉक के लिए उनके साथ नहीं आ सकता तब वो क्या करता है, उसे अफसोस तो होता है लेकिन फिर भी वो उसे एक्सेप्ट कर लेता है, उसे मान लेता है। वन संडे, एक रविवार को, when the lady had change him up as usual, one Sunday एक रविवार को, when the lady had change him up as usual, हमेशा की तरह, एज यूजुअल का मतलब क्या है, हमेशा की तरह, जब उसको उसने जंजीरों में डाल दिया, ठीक है, चेन में डाल दिया। एंड और was about half way through the forest, और वो जंगल के आधे रास्ते पर पहुँच गई थी। शी सडनली थॉट, उसे अचानक लगा, उसने अचानक सोचा, उसे अचानक लगा। She heard the cracking of a tree branch, उसने एक पेड़ की शाखा को टूटते हुए उसने सुना। She heard, उसने सुना, the cracking of a tree branch, पेड़ की एक शाखा को टूटने की आवाज़ उसने सुनी। On the winding footpath behind her, जो वाइंडिंग पाथ था उसके पीछे वहाँ पर, वाइंडिंग इसको कहते हैं जो ऐसे घूमता हुआ रास्ता रहता है उसको, ठीक। शी लुक्ड बैक, उसने पीछे देखा, and was horrified to see, और उसे देखकर बहुत भय हुआ, उसे देखकर बहुत डर लगा। See the bear coming along full speed, full speed में आते हुए बियर को उसने देखा, उसे बहुत आश्चर्य हुआ, बहुत ज़्यादा वो घबरा गई। Bears look as if they move along quite slowly, bear दिखते हैं एज if मानो they move along quite slowly कि वो काफ़ी धीरे चल रहे हों। जब भालू चलता है तो ऐसा लगता है कि वो धीमा चल रहा है, बट लेकिन they shuffle along much faster than a trotting horse, लेकिन वो एक ठुमकते हुए घोड़े से तेज़ चलते हैं। ट्रॉटिंग हॉर्स का मतलब क्या है, जो घोड़ा ठुमक करके मीडियम स्पीड में चलता है उससे वो तेज़ चलते हैं। इन अ मिनट, एक मिनट में, ही हैड ज्वाइंड हर, वो उन तक पहुंच गया। पैंटिंग एंड स्निफिंग, हाँफता हुआ और हवा में सूंघता हुआ। To take up his usual place, और अपने हमेशा वाले स्थान को उसने ले लिया। डॉग फैशन, एक कुत्ते के अंदाज में, एक कुत्ते की तरह। एट हर हील्स, उसके पीछे पीछे। हील्स का मतलब यहाँ पर क्या है, बिहाइंड, उसके पीछे पीछे, वो उसके पीछे पीछे चलने लगा। The lady was very angry, औरत को बहुत गुस्सा आया। She was already late for lunch, उसे पहले ही लंच के लिए देर हो रही थी। There was no time to take him back home, उसे घर वापस ले जाने का भी समय नहीं था। He did not want him to come with her, वो ये भी नहीं चाहती थी कि वो उसके साथ आए, वो भालू उस महिला के साथ जाए, वो ऐसा भी नहीं चाहती थी। एंड और बिसाइड्स, इसके स्थान पर, इससे बड़ी बात क्या हुई, it was very naughty of him to have disobeyed her, कि इस शरारती भालू ने उसकी नाफरमानी की, उसकी आज्ञा नहीं मानी। डिसओबेड हर का मतलब उसकी आज्ञा नहीं मानी। She told him in her severest voice, उसने अपने कठोरतम स्वर में कहा, to go back at once, कि वापस चले जाओ अभी। एट वंस का मतलब तुरंत, तुम तुरंत वापस चले जाओ। Menacing him with her parasol, अपने छाते से उसे धमकाते हुए। मेनेसिंग का मतलब क्या है, धमकाते हुए। अब उसने कहा कि तुम अभी तुरंत यहाँ से चले जाओ। ही स्टॉप्ड अ मोमेंट, वो कुछ देर के लिए रुका, वो एक क्षण के लिए रुका। एंड लुक्ड एट हर, और उसे देखने लगा। विथ हर कनिंग आईज, अपनी चालाक आंखों से वो उसे देखने लगा। बट लेकिन did not want to go back, लेकिन वो वापस जाना नहीं चाहता था। And kept on sniffing at her, और उसे देखकर वो हवा में सूंघता रहा। When the lady saw that, जब लेडी ने देखा, जब औरत ने देखा, he Had even lost his new collar, कि उसने ये अपना नया कॉलर भी उसने खुआ दिया है, उसका नया कॉलर भी खो गया है। He got still more angry, उसे इस बात से और ज़्यादा गुस्सा आ गया। And hit him on the nose, और उसकी नाक पर मारा, विथ हर पैरासोल, अपने छाते से, सो हार्ड that, इतनी ज़ोर से कि इट ब्रोक इनटू टू, कि ये दो हिस्सों में टूट गया। ही स्टॉप्ड अगेन, वो फिर से रुक गया। शूक हिज हेड, उसने अपना सिर हिलाया। And open his big mouth several times, और कई बार उसने अपना बड़ा मुंह खोला। सेवरल टाइम्स का मतलब क्या है? कई बार, ठीक है। ओपन हिज बिग माउथ, अपना बड़ा मुंह। एज इफ, मानो, ही वांटेड टू से समथिंग, वो कुछ कहना चाहता हो। देन फिर ही टर्न अराउंड, फिर वो मुड़ा, एंड बिगन टू शफल, और वापस जाने लगा। वो शफल का मतलब नहीं वॉक करने लगा, वो चलने लगा। शफल बैक, वो वापस जाने लगा। The way he had come, जिस रास्ते से वो आया था। स्टॉपिंग नाउ एंड देन, और वो बार बार रुक जाता। नाउ एंड देन का मतलब क्या है? रुक रुक करके वो देखता। To look at the lady, वो लेडी को देखता। टिल द लास्ट, जब तक कि अंत में ही lost the sight of him, जब तक कि वो उसकी नज़रों से ओझल नहीं हो गई, वो रुक रुक करके बार बार उसे देखता रहा, उस लेडी को देखता रहा, वो बियर, वो भालू। When the lady came home in the evening, जब शाम को वो औरत घर वापस आई, the bear was sitting in his usual place outside his kennel, वो भालू अपने केनेल के पास अपनी हमेशा बैठने वाली जगह पर बैठा रहा। Looking very sorry for herself, और अपने आप में बड़ा अफसोस में था। लुकिंग दिख रहा था, वेरी सॉरी फॉर हिमसेल्फ, अपने आप में वो बहुत अफसोस में था। The lady was still very angry, औरत अब भी, वो महिला अब भी बहुत गुस्से में थी। She went up to him, वो उसके पास गई, and began to scold him most severely, और वो उसे बहुत ज़बरदस्त तरीके से, बहुत बुरी तरीके से उसे डांटने लगी। स्कॉल्ड का मतलब क्या है? डांटना। एंड सेड, और कहा, he would have to be change for two more days, अब तुम्हें दो दिन तक और चेंज में बंधना पड़ेगा। द ओल्ड कुक, वो बूढ़ी रसोईयन, बूढ़ी cook, who loved the bear, जो बियर से प्रेम करती थी, as if he had been her son, कि मानो वो उसका बेटा हो, rushed out from the kitchen, kitchen से बाहर निकली, वेरी एंग्री, बहुत गुस्से में वो किचन से बाहर निकली। What are you scolding him for Mrs, Mrs आप उसे क्यों डांट रही हैं? स्कॉल्डिंग का मतलब क्या है यहाँ पर? डांटना। आप उसे क्यों डांट रही हैं? सेड द कुक, कुक ने कहा। He has been as good as gold the whole day, ये पूरे दिन एक सोने जैसा अच्छा बना रहा, यानी आज वो पूरे दिन जैसा इसको रहना चाहिए था वैसा ये था आज। ब्लेस हिम, उसे आशीर्वाद दीजिए। He has been sitting here quite still on his haunches as meek as an angel, और ये he had been sitting here, ये यहाँ बैठा रहा, क्वाइट स्टिल, काफ़ी शांति से, ऑन हिज हॉन्चेस, अपने हॉन्चेस पर, as meek as an angel, इतना सीधा साधा, मीक का मतलब यहाँ पर क्या है? सीधा साधा भोला भाला, इतना सीधा साधा भोला भाला जैसे कि कोई फरिश्ता, जैसे कि कोई angel. Looking the whole time towards the gate, और पूरे समय ये दरवाजे की तरफ देखता रहा। गेट का मतलब यहाँ क्या है? गेट का मतलब गेट, जो मेन गेट की तरफ वो देखता रहा for you to come back, यानी वो तुम्हारे इंतज़ार में पूरे दिन बैठा रहा। इसे डांटना व्यर्थ है, इसे आशीर्वाद दीजिए। तो इस तरह से ये प्यारी कहानी ख़त्म होती है, जिसमें हमने देखा कि उसकी जो मालकिन थी वो उसे नाजायज़ तरीके से डांट रही थी। वो भालू नहीं था जो उसके पीछे गया था, वो कोई और भालू था, लेकिन वो भी बहुत समझदार और अच्छा भालू था। उसको डांटने और मारने पर भी उसने महिला को किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाया। ठीक, इस तरह से ये कहानी ख़त्म होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.